अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Dr Irfan Ahmed, आप सबको खुश आमदीद। इस वीडियो में मैं आपको हिप पेन की एक बड़ी वजह AVN, जिसको हम एवैस्कुलर नेक्रोसिस या ऑस्टियोनेक्रोसिस भी बोलते हैं, उसको डिस्कस करूंगा। अगर आपने रिसेंटली कोई जिम ज्वाइन किया है और आपके ट्रेनर ने या आपको किसी ने मिसगाइड किया है कि आप अपनी बॉडी को जल्दी बनाने के लिए स्टीराइड का इस्तेमाल करें, या आपका कोई रिलेटिव या आपकी कोई सराउंडिंग में कोविड से अफेक्ट हुआ है और उसको हाई डोजेज में स्टीराइड दिए गए हैं और उसके बाद से उसकी हिप में पेन रह रही है, या आपकी सराउंडिंग में किसी का रिसेंटली हिप डिसलोकेट हुआ है और हिप डिसलोकेशन के बाद उसकी हिप की पेन नहीं जा रही, या आपकी नेक का फीमर का कोई फ्रैक्चर हुआ है और फ्रैक्चर हील भी हो गया है लेकिन हिप में पेन रह रही है, तो फिर आप इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि AVN क्या है, इसके काजेज़ क्या होते हैं, इसको ट्रीट कैसे किया जाता है, इसके अंदर physiotherapy गाइडलाइंस क्या होती हैं, इसका प्रोग्नोसिस क्या है। तो आइए सबसे पहले AVN को डिस्कस कर लेते हैं। हमारा हिप जॉइंट एक बॉल एंड सॉकेट जॉइंट है। जो बॉल है वो बेसिकली हमारी फीमर का जो एंड होता है उससे बनता है, और जो सॉकेट है वो बेसिकली एसिटेबुलम हम बोलते हैं और ये पेल्विस का पार्ट होता है। अगर किसी वजह से हमारे हेड ऑफ फीमर की या बॉल की ब्लड सप्लाई अफेक्ट हो जाए, उसकी वजह से हमारा जो हेड है उसका एक सर्टन पार्ट बोन का उसकी डेथ होना शुरू हो जाती है। इसको हम मेडिकल में ऑस्टियोनेक्रोसिस या AVN बोलते हैं। AVN या ऑस्टियोनेक्रोसिस के काजेज़ की बात की जाए तो बहुत सारे मेडिकल काजेज़ हैं जिनकी वजह से AVN हो सकता है। इसका एग्जैक्ट काज कि क्यों हेड की ब्लड सप्लाई इफेक्ट होती है अभी तक नहीं पता, लेकिन कॉमनली जो काजेज़ हैं उनमें से number one high dose of steroid का यूजेज होता है। नंबर टू काज की बात की जाए तो जो लोग बहुत ज़्यादा alcohol पीते हैं उनके अंदर भी AVN हो सकता है। नंबर थ्री काज की बात की जाए तो अगर किसी की hip Dislocation हुई है और वो राइट टाइम पे ट्रीट ना की जाए तो उससे भी AVN हो सकता है। नंबर फोर काज की बात की जाए तो अगर हमारी नेक का फीमर का फ्रैक्चर हो जाए और उसको प्रॉपरली ट्रीट ना किया जाए तो उससे भी देखा गया है कि ऑस्टियोनेक्रोसिस या AVN हो सकता है। AVN का पेशेंट जब हमारे पास क्लिनिक पे आता है तो किस तरह से रिप्रेजेंट करता है। नंबर वन, उसकी स्टोरी, उसकी कहानी हमें बताती है कि क्या उसको AVN के चांसेस हैं कि नहीं। यानी कि वो हमें कहता है कि मेरे हिप के फ्रंट पे पेन है, साइडवेज पे पेन हो जाती है, बैक पे पेन हो जाती है, पिछले चार छः हफ्तों से ये पेन रह रही है, मैं दर्द की गोली खाता हूँ तो बेहतर हो जाता हूँ, लेकिन जब मैं कोई फिज़िकल एक्टिविटी करता हूँ, कोई एक्सरसाइज करता हूँ तो उसके बाद ये दर्द बढ़ जाती है और ये आहिस्ता आहिस्ता दर्द बेहतर होने की बजाय बढ़ रही है। तो नॉर्मली पेशेंट हिप जॉइंट की पेन के साथ और उसकी एक्टिविटी रिलेटेड जो पेन के साथ प्रेजेंट कर रहे हो। AVN को समझने के लिए बहुत ज़रूरी है कि इसकी Disease progression को समझा जाए। इसके लिए FiCAT ग्रेडिंग सिस्टम यूज़ होता है।
ग्रेड वन या ग्रेड टू एक इनिशियल स्टेजेस होती है जिसके अंदर हमारा जो हेड ऑफ फीमर होता है वो बेसिकली उसकी शेप चेंज नहीं होती, लेकिन स्टेज थ्री और स्टेज फोर के अंदर उसके अंदर क्रीसेंट शेप हो जाती है और उसको एम आर आई पर आसानी से इवन कि एक्सरे के ऊपर भी आइडेंटिफाई किया जा सकता है। AVN को डायग्नोसिस बनाने के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि पेशेंट की हिस्ट्री है, let's से कोई स्टीराइड का यूज़ किया हुआ है, और उसके बाद हम उसका एक्सरे करवाते हैं क्योंकि उसके अगर पेन चार छः हफ्तों में सेटल नहीं हुई तो पहला जो टेस्ट ऑफ चॉइस होता है वो एक्सरे होता है। अगर हमें एक्सरे के ऊपर कोई क्लू मिल जाए कि इसको AVN है तो ठीक है, अगर हमें क्लू ना मिले, हमें डाउट हो कि इसको AVN है लेकिन एक्सरे के ऊपर आइडेंटिफाई नहीं हो रहा, तो फिर एमआरआई करवाते हैं। एमआरआई बहुत स्पेसिफिक टेस्ट है जिसकी मदद से AVN को आइडेंटिफाई किया जा सकता है। AVN या ऑस्टियोनेक्रोसिस ऑफ हिप जॉइंट के Treatment की बात की जाए तो नंबर वन जो लाइन ऑफ Treatment है वो conservative Treatment है, यानी कि इसके अंदर आप पेशेंट को मेडिसिन देते हैं, Pain killer देते हैं और कुछ physiotherapy एडवाइस करते हैं ताकि आपके हिप मसल की स्ट्रेंथ बेहतर हो जाए। और कई दफ़ा कुछ सर्जन उसके अंदर Biphosphonates का ट्रायल देते हैं जिससे आपकी बोन की स्ट्रेंथ जो है वो बेहतर हो जाती है। लेकिन इसके बारे में कोई हतमी राय कायम नहीं की जा सकी कि Biphosphonates आया हंड्रेड परसेंट हेल्प भी करते हैं कि नहीं करते। नंबर टू जो लाइन ऑफ Treatment है, अगर आपके पास पेशेंट आता है स्टेज वन और स्टेज टू के अंदर, तो इसके अंदर सर्जन कई दफ़ा core decompression सर्जरी करते हैं। core decompression बेसिकली एक ड्रिलिंग है जिसकी मदद से वो आपकी जो बोन के अंदर डेथ टिश्यूज होते हैं उनको निकाल देते हैं और अलो करते हैं, इजाज़त देते हैं कि आपकी बोन जो है वो आहिस्ता आहिस्ता वहाँ पे स्ट्रांग बोन बनना शुरू हो जाए। अगर आप ग्रेड वन या ग्रेड टू के अंदर आते हैं तो यूजुअली देखा गया है कि 50 से 90 परसेंट चांसेस होते हैं कि आपके हिप जॉइंट को प्रिजर्व किया जा सकता है। स्टेज थ्री और स्टेज फोर के अंदर जब आपका हेड ऑफ फीमर जो होता है वो कोलैप्स हो चुका है और आपको एडवांस आर्थराइटिस हो चुका होता है, ऐसे केसेस के अंदर core decompression करने का कोई फ़ायदा नहीं होता। इन केसेस के लिए आपको Hip replacement करवाना पड़ती है। अगर आप यंग पेशेंट हैं 20 साल से लेके 50 साल के दरमियान, तो usually surgeon non cemented hip replacement करते हैं। AVN के बाद अक्सर लोग हमसे सवाल करते हैं कि अगर हमें core decompression की सर्जरी करवाने की ज़रूरत है या Hip replacement करवाने की ज़रूरत है तो लाहौर में किसको दिखाएँ। हमारे नज़दीक लाहौर में one of the best orthopaedic surgeon doctor S N Shamim हैं, जो गुज़श्ता 25 सालों से बहुत सारे core decompression और Hip replacement की सक्सेसफुल सर्जरी कर चुके हैं। इसके लिए आप होराइजन हॉस्पिटल के दिए हुए नंबर पे राब्ता कर सकते हैं। वीडियो के इसी समय हम डिस्कस करेंगे कि AVN के conservative ट्रायल यानी कि बगैर सर्जरी के ट्रायल के दौरान कौन सी वर्जिशें या एक्सरसाइज करनी चाहिए। ये ध्यान में रखें, इन एक्सरसाइज का जो मेन ऑब्जेक्टिव है हमारे हिप मसल की स्ट्रेंथ को बेहतर करना, हिप जॉइंट की मोबिलिटी को मेंटेन रखना होता है। नंबर वन जो एक्सरसाइज हम अपने पेशेंट को देते हैं, हम कहते हैं कि दोनों हिप मसल को स्क्वीज़ करें और फाइव सेकेंड का होल्ड करें। नंबर टू एक्सरसाइज के अंदर हम अपने पेशेंट कहते हैं कि घुटने को नीचे वो प्रेस करें और फाइव सेकेंड का होल्ड करें। नंबर थ्री एक्सरसाइज के अंदर हम अपने पेशेंट से कहते हैं एक टांग को आप बेंड कर लें, दूसरी टांग की मदद से पाँव को आप तरफ खींचें, टांग को सीधे ऊपर हवा में उठाएं और फाइव सेकेंड का होल्ड करें। नंबर फोर एक्सरसाइज के अंदर हम अपने पेशेंट कहते हैं कि वो टांग को बेंड करे पूरा और फिर वो सीधा करें।
सिंपल वो बेंड करेगा, फिर वो सीधा करे ताकि उसके हिप जॉइंट की जो मोबिलिटी है वो मेंटेन रहे। नंबर फाइव एक्सरसाइज के अंदर हम अपने पेशेंट से करवट ले ले, करवट लेके एक पूरी साइड पे लेट जाए सीधा, टांग को बिल्कुल सीधा कर ले, साइड वे से हिप को उठाए और पाँच सेकेंड का होल्ड करे। इन पांच एक्सरसाइज की मदद से आप अपनी हिप मसल की स्ट्रेंथ को मेंटेन रख सकते हैं और हिप जॉइंट की मोबिलिटी को भी मेंटेन रख सकते हैं। ये दिन में रखिए हम अपने पेशेंट को टेन बाई टू रेपिटेशन के साथ दिन में तीन दफ़ा इन एक्सरसाइज को रिकमेंड करते हैं। ये दिन में रखिए कि AVN के अंदर जो सबसे बड़ी डिफिकल्टी होती है वो वेट बेरिंग होती है, यानी कि चलने में हमें पेन आ रही होती है। तो हम अपने पेशेंट को सजेस्ट करते हैं, यंग पेशेंट को इनकरेज करते हैं कि वो क्रचेज का इस्तेमाल करें। ये भी ध्यान में रखिए कि नॉर्मली जो AVN होता है कई दफ़ा बोथ हिप्स के अंदर होता है, ऐसे पेशेंट के अंदर हम इनकरेज करते हैं कि दोनों क्रचेज का इस्तेमाल करें। अगर आपके एक हिप जॉइंट के अंदर AVN है, let's assume कर लेते हैं आपके लेफ्ट में AVN है, तो आपको राइट साइड पे अपने क्रच को पकड़ना है और क्रच को फिर आप आगे लेके जाते हैं और लेफ्ट लेग को आगे लेके उसके रेंज में लेके आते हैं और फिर इस तरीके से आप चलते हैं। यानी कि जब आप की लेफ्ट हिप आगे आएगी उस वक्त कुछ वेट बेरिंग जो होगी वो क्रच कर लेगी। इस तरीके की मदद से आप कंफर्टेबली वॉक कर। उम्मीद है कि AVN या ऑस्टियोनेक्रोसिस ऑफ हिप के ऊपर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर लीजिए ताकि आपको हमारी नई वीडियोज़ के बारे में आगाही हो। अल्लाह हम सबका हामी नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।